नमस्ते, आप सभी का मेरे चैनल में स्वागत है। मेरा नाम हर्षिका है। हमारी आज की न्यू पिकर कार्ड रीडिंग है when you get married and who will you married. आपकी शादी कब होगी और किससे होगी? तो हमारे पास तीन ऑप्शन हैं। ऑप्शन नंबर वन पे हमारे पास कैट्स। कैट्स एक स्पिरिट स्पिरिट एनिमल है जो डिवाइन फेमिनिन की पावर को दिखाता है। दूसरा जो हमारे पास है टाइगर, टाइगर एक करेज को दिखाता है। तीसरा जो हमारे पास पैरट, पैरट जो इनर सोल वॉइस को दिखाता है। आपको इन तीनों में से जो भी ऑप्शन पसंद आए हैं आप उसे चुन सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं जिन्होंने ऑप्शन नंबर वन को चुना है, यानी कि कैट्स को चुना है कि आपकी शादी कब होगी और किससे होगी। सो, जिन्होंने कैट्स को चुना है उनके लिए हम्म सो, जिन्होंने ऑप्शन नंबर कैट्स को चुना है आपके लिए आपकी शादी किसी ऐसे पर्सन के साथ होने वाली है जिसे आपको फॉरगिव करना है। मतलब आप दोनों के बीच में कोई बड़ा इशू है या कोई ऐसा पर्सन है जिसने कोई बहुत बड़ी गलती करी है, कोई आपको छोड़ के चला गया है या जिसने आपको धोखा दिया है या फिर वो किसी कार्मिक रिलेशनशिप में है, तो कुछ ना कुछ तो ऐसा इशू है जिसे आपको माफ़ करना है। कोई ऐसा पर्सन जिसे आप ऑलरेडी जानते हैं और उसके ख़िलाफ़ आपने मन में बहुत सारी चीज़ें, बातें रख रखी हैं, वो आपसे माफ़ी मांगेगा। This is a card of the forgiveness. मतलब कोई ऐसा पर्सन जो आप, जिसके साथ आप सेपरेशन फेस में चल रहे हैं या फिर जिसने आपको बहुत ज़्यादा हर्ट किया है या ब्लॉक कर दिया है, वो पर्सन आपके पास वापस आएगा, माफ़ी मांगेगा और आप दोनों के बीच में एक ऑनेस्ट कन्वर्सेशन होगा। सो, आपकी जो शादी है उस मैरिज पार्टनर को आप ऑलरेडी मिल चुके हैं। आ, ये आपका कोई फ्रेंड है, पास्ट लाइफ लवर है या कोई सोल कनेक्शन में पर्सन है। सो, यहाँ पे दोनों में एक हैंड पोजीशन आई हुई है, गेस्टर ऑफ हैंड, दोनों में हाथ जोड़ के हुआ हुआ है। तो यहाँ पे ये एक ऐसा पर्सन भी है जो जिसको आपने बहुत ज़्यादा जिसके लिए प्रे किया है या जिसको पाने के लिए आपने मेडिटेशन करी है या फिर जिसको पाने के लिए आपने कठिन तपस्या करी है, ये वो वो पर्सन है। सो, ये आपका जो रिलेशनशिप है बहुत ही ज़्यादा एक, बहुत ही आपकी जो शादी है ना एक ऐसे पर्सन के साथ होगी जो बहुत ही ज़्यादा डोमिनेटिंग या नार्सिस्टिक फैमिली से बिलोंग करता है या करती है। आ, मतलब बहुत ही ज़्यादा जिसके पेरेंट्स बहुत कंट्रोलिंग है, नार्सिस्टिक है या फिर एक पैट्रियाटिक सोसाइटी से बिलोंग करता है और उसके जो पेरेंट्स हैं वो आपके अगेंस्ट हैं, आपके जो पेरेंट्स हैं उनके अगेंस्ट है, जो बहुत ही मतलब फंसा हुआ है अपनी ज़िंदगी में, किसी ना किसी चीज़ में फंसा हुआ है। तो आपसे शादी करने के लिए ये जो पर्सन है टेन ऑफ क्लब्स अपने कंफर्ट जोन को छोड़ेगा और आपके पास आएगा। There is like sudden change आपकी आपकी जो मैरिज है ना, वो बहुत ही अनप्रिडिक्टेबल है क्योंकि आपकी शादी सडन होने वाली है। अचानक से आपकी शादी होने वाली है। तो ये पर्सन सबसे पहले आपके पास वापस आएगा, माफ़ी मांगेगा और फिर सडनली उसके कुछ ही टाइम बाद विद इन अ टेन डेज़ में आपकी इस पर्सन के साथ मैरिज हो जाएगी। और ये बहुत बड़ा चेंज होगा आपकी लाइफ में। क्योंकि क्योंकि शादी के बाद हो सकता है आपको किसी दूसरे स्टेट में जाना पड़े, दूसरी कंट्री में जाना पड़े तो it's become a big change. Number fifteen Ellie का कार्ड है। सो, यहाँ पर बहुत ही बड़ा मतलब ट्रांसफॉर्मेशन चेंज नज़र आ रहा है। मतलब आपकी शादी किसी ऐसे पर्सन से होने वाली है जो बहुत ही ज़्यादा कार्मिक लेसन से निकला है या आप एक कार्मिक लेसन से निकल रहे हो। बहुत ही ज़्यादा मतलब एक एंटी सोशल शादी होगी आपकी। एक ऐसी शादी जो आप दोनों के बीच में है या कोर्ट में है, इससे ज़्यादा मतलब और काफ़ी ज़्यादा रिलेशनशिप्स है जो एंड हो जाएँगे, जो भी टॉक्सिक रिलेशनशिप आप दोनों के बीच में आएगा, फैमिली, सोसाइटी, किसी भी तरीके का वो ख़त्म हो जाएगा। और बहुत ही ज़्यादा आपकी शादी आपकी ज़िंदगी में एक सडन ट्रांसफॉर्मेशन या चेंज लेकर आएगी और आपकी शादी एकदम सडन हो जाएगी। सो, इसी इस पाइल से भी मुझे सिर्फ इतनी ही इन्फॉर्मेशन मिल रही है। सो, ये थी आपकी रीडिंग जिन्होंने ऑप्शन नंबर वन को चुना। अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और प्राइवेट रीडिंग के लिए मुझे ईमेल कर सकते हैं। Thank you for watching. अब देखते हैं जिन्होंने ऑप्शन नंबर टू को चुना है, द टाइगर कार्ड. अगेन आपके लिए डबल लॉयन कार्ड आया है जिन्होंने इस ऑप्शन को चूज़ किया है, लॉयन एंड लॉयन। तो आपकी शादी किसी बहुत ही करेजियस पर्सन से होंगी जो बहुत ही ज़्यादा हिम्मत वाला है, जो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक है और एक ऐसा पर्सन जो मतलब कुछ भी करने का या किसी भी हद तक जाने का रखता है, वैल्यू रखता है कि वो कुछ भी कर सकता है, किसी भी हद तक जा सकता है। वो लियो असेंडेंट हो सकता है या लियो से बिलोंग कर सकता है। सो, एक आपकी जो मैरिज है वो किसी ना किसी चीज़ के एंड पर शुरू होगी। Again next card is also the revenge card. So यहाँ पर आपकी जो शादी है वो बेसिकली हो सकता है आपकी ज़िंदगी में उस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा ट्रांसफॉर्मेशन चल रही होगी, चेंजेस आ रहे होंगे कि सडन आपकी जॉब लॉस हो रही है या आपके घर में किसी की डेथ हो गई है या उनके घर में किसी की डेथ हो गई है। ऐसी सिचुएशन में आपकी शादी होगी। व्हेन समवन, जब कोई बड़ी ट्रेजेडी होगी, हो रही होगी या फिर किसी की डेथ हो गई होगी या फिर कोई सडन चेंज आया होगा, ऐसी जब सिचुएशन बनेगी तब आपकी सडनली ही मैरिज हो जाएगी। आपकी मैरिज का भी ये है कि मैरिज बहुत सडनली होगी आपकी।
और आपकी जो शादी है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी खूबसूरत रहेगी, क्योंकि आपकी शादी भी पाइल वन से मिक्सिंग ही रीडिंग जा रही है। आपकी शादी भी ऐसी है जिसके लिए आपने बहुत ज़्यादा प्रे करा है, जैसे कि ये फ़ीमेल है, गॉड को ऑफ़र कर रही है, तो आपने बहुत ज़्यादा मेडिटेट किया है, तपस्या करी है शादी के लिए, तो आपकी शादी हो रही है फाइनली। आपकी शादी किसी हाईली स्पिरिचुअल पर्सन से हो सकती है जो बहुत ही ज़्यादा अवेकन है, या तो ये person psychic, healer, doctor, astrologer इस फील्ड से बिलोंग करते हैं, या सर्जन है इस फील्ड से बिलोंग करते हैं, किसी बहुत ही ज़्यादा साइकिक पर्सन से। नेक्स्ट जो है द इंटीमेसी, तो आप दोनों के बाद आपकी, आपके पर्सन आपके लिए यो फ्यूचर हस्बैंड या वाइफ बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक होंगे और बहुत ही ज़्यादा इमोशनल होंगे, और आप दोनों के बीच में एक पावरफुल कनेक्शन होगा, इमोशनल कनेक्शन बहुत हैवी होगा आप दोनों के बीच में। और आपकी शादी भी काफ़ी जल्दी होती हुई नज़र आ रही है। आपकी जो शादी है या तो वो थ्री मंथ्स में हो सकती है या फिर थ्री इयर्स में हो सकती है, या कुछ लोगों की थ्री डेज़ में भी हो सकती है, क्योंकि यहाँ पे सडन चीज़ें ऐसा हो सकता है आपके साथ। आपकी शादी के बाद की लाइफ बहुत ही ज़्यादा रोमांटिक, पैशनेट होगी। इवन शादी के कुछ ही टाइम बाद आप प्रेगनेंसी कंसीव कर लेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा एक महीना, दो महीना या फिर तीन महीनों के अंदर आप कंसीव कर लेंगे। सो, ये थी आपकी रीडिंग जिन्होंने ऑप्शन नंबर टू को चुना। अगर आपको मेरी रीडिंग पसंद आई है तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और प्राइवेट रीडिंग के लिए मुझे ईमेल कर सकते हैं। Thank you for watching. आप देखते हैं जिन्होंने ऑप्शन नंबर थ्री को चुना है, आपकी शादी कब और किससे होती है। सो, जिन्होंने ऑप्शन नंबर थ्री को चुना है, आपकी जो शादी है वो बेसिकली एक सोलमेट कनेक्शन से होगी या फिर ट्विन फ्लेम कनेक्शन से होगी। एक पावरफुल कनेक्शन दिखा रहे हैं, एक यूनियन दिखा रहे हैं, तो आप उस पर्सन के साथ एक स्पिरिचुअल लेवल पे कनेक्टेड होंगे। आप इस पर्सन से ट्रैवलिंग के थ्रू मिले हुए होंगे, या वेकेशन में जाए हैं या वो वेकेशन में जा रहे हैं तो आप ट्रैवलिंग के थ्रू मिलेंगे, या फिर ये जो पर्सन है किसी ओशन से कनेक्ट करते हैं। सो, आपकी जो शादी हो गई, यहाँ पे सोल फ्लेम के कार्ड आए हैं, तो बेसिकली आपकी शादी आपके ट्विन फ्लेम से या कुछ लोगों के लिए सोलमेट से होनी लिखी है। और ये एक शादी है जिसके अंदर आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिलेगा, डिवाइन का या एंजल्स का सपोर्ट मिलेगा आपको।
सो, इस शादी में बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म होगा, यानी कि बहुत से ऐसे लोग होंगे जो आपके और इस शादी के अगेंस्ट होंगे। आपकी फैमिली वाले या इनकी फैमिली वाले जिन्हें आप बिल्कुल भी पसंद नहीं आएँगी या उन्हें आप उनकी तरह से आप पसंद नहीं आएँगे तो बहुत ज़्यादा क्रिटिसिज्म, बुराइयाँ, गॉसिपिंग होगी इस चीज़ की। बहुत ही ज़्यादा मुश्किलें, बहुत ही ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा शादी करने के लिए। It's can be a very very tough journey. लेकिन किसी भी तरीके की मुश्किलें हो सकती हैं, चाहे वो फैमिली के अगेंस्ट हो, चाहे वो प्रोफेशन हो, चाहे वो स्पिरिचुअल ब्लॉकेजेस हों। सो बहुत ज़्यादा मुश्किलों का सामना करना पड़ेगा। आपकी मैरिज तक की जर्नी बहुत डिफ़िकल्ट है। और यहाँ पे कीज़ कॉस्मिक की है तो लेकिन एट दी एंड आप सक्सेसफुल होंगे, आपको अपने जर्नी में सक्सेस मिलेगी और आप सक्सेसफुली अपनी एक न्यू लाइफ मैनिफेस्ट कर लेंगे। सो, आपकी जो शादी है बेसिकली एक समर या ऑटम सीज़न में हो सकती है नेक्स्ट ईयर तक। सो, ये थी आपकी रीडिंग, होप आपको पसंद आई हो। Thank you for watching.